हेलो गाइस, मैं piyush आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल एसोसिएट लर्निंग पर। सो गाइस, जैसा कि आप सबको पता है कि जो एग्ज़ाम है वो 24 तारीख से प्रस्तावित है, लेकिन इशू आ रहा था ये कि एग्ज़ाम सब्जेक्टिव होगा या ऑब्जेक्टिव होगा। ठीक है, तो सबसे पहले एक जो क्लू हमें मिलता है वो मिलता है यहाँ से। जो डेट शीट है, डेट शीट में नीचे की तरफ मेंशन किया हुआ है इन्होंने, all the question papers will be of subjective type. ठीक है, यानी जितने भी पेपर्स होंगे वो कैसे होंगे, सब्जेक्टिव होंगे। इसके अलावा मैंने कॉलेज में पता किया है, यूनिवर्सिटी में बात की तो पता चला है कि जो पेपर होंगे वो सब्जेक्टिव होंगे। एक बार जो फर्स्ट सेमेस्टर होता है उसमें सब्जेक्टिव होते हैं, जब सेकेंड सेमेस्टर होगा तो ऑब्जेक्टिव होंगे, फिर थर्ड सेमेस्टर में आकर के फिर से सब्जेक्टिव होंगे और लास्ट में ऑब्जेक्टिव हो जाएगा पेपर। ठीक है, इसके अलावा यूनिवर्सिटी से पता करने पर पता चला है कि जो एग्ज़ाम पेपर होने वाला है आपका वो होगा टोटल तीन सेक्शन होंगे उसमें, है ना, और जो सेक्शन ए होगा उसमें नाइन क्वेश्चन होंगे और हर एक क्वेश्चन फाइव मार्क्स का होगा। सेक्शन बी जो होगा उसमें तीन क्वेश्चन आएंगे जिसमें से एक आपको करना है और वो फिफ्टीन मार्क्स का होगा। Section C same as it is B की तरह होगा, यानी टोटल सेक्शन कितने होंगे, तीन सेक्शन होंगे। पहले सेक्शन में नौ क्वेश्चन है जो कि कंपलसरली करना ही करना है, फाइव मार्क्स ईच क्वेश्चन का है। सेक्शन बी में तीन क्वेश्चन होंगे, उनमें से एक करना है जो कि पंद्रह मार्क्स का होगा। और सेक्शन सी में भी तीन क्वेश्चन होंगे जिसमें से एक करना है जो कि फिफ्टीन मार्क्स का होगा। तो टोटल मार्क्स आपके कितने हो जाएंगे, सेवेंटी फाइव। ठीक है, तो ये, ये पैटर्न रहने वाला है एग्जाम का, इसी हिसाब से आप तैयारी शुरू कर दें। ठीक है, पेपर सब्जेक्टिव होगा, ऑब्जेक्टिव पेपर नहीं होगा।